हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Math's Plaza. तो दोस्तों, आज की जो है सबसे बड़ी खबर बिहार के पूर्णिया ज़िला से निकल के आ रही है। और जो खबर यह है कि आज जो है, आज यानी कि दिनांक 25 फरवरी 2024 को पूर्णिया medicalcollege का उद्घाटन होने वाला है। पूर्णिया medicalcollege का उद्घाटन होने वाला है। उद्घाटन करेंगे कौन? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी के द्वारा जो है इस medicalcollege का उद्घाटन किया जाएगा, ठीक ना। तो ये होगा वर्चुअल उद्घाटन होगा। कैसा उद्घाटन होगा? वर्चुअल उद्घाटन। वर्चुअल का मतलब होता है कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जो है पूरा medicalcollege जो है प्रधानमंत्री जी को और मुख्यमंत्री जी को दिखाया जाएगा, और यदि उसमें कोई कुछ कमी होगी तो उस कमी को भी पूर्ति किया जाएगा, ठीक ना। आगे इसमें कहा गया है कि, कि सीमांचल के पहले सरकारी मेडिकल का कल उद्घाटन करेंगे, यानी कि सीमांचल, ठीक है, सीमांचल का मतलब हुआ कि बिहार के चार जिले पूर्णिया, अररिया, किशनगंज, कटिहार, ये चारों जिलों को जो है सामूहिक रूप से समझिए, सम्मिलित रूप से जो है सीमांचल कहा जाता है। यानी कि सीमांचल के अंतर्गत चार जिले आते हैं, पूर्णिया, अररिया, किशनगंज, कटिहार। और यह जो है पूर्णिया medicalcollege जो है यह सीमांचल का जो है सबसे पहला क्या है, तो सरकारी medicalcollege है। यानी कि ये चारों जिलों मिलाकर जो है सीमांचल जिसको कहा गया है सबसे पहला ये जो है सरकारी medicalcollege है। इससे पहले जो कटिहार हो, पूर्णिया हो, अररिया हो, किशनगंज हो, किसी भी ज़िले में जो सरकारी मेडिकल की का जो स्थापना नहीं हुआ था। इस मेडिकल का नाम दिया गया है G M C H, G M C H, ठीक ना, मतलब government medicalcollege and hospital, G M C H, government medicalcollege and hospital, इस medicalcollege का नाम दिया गया है, ठीक ना। उसके बाद जब 25 फरवरी को पूर्णिया medicalcollege का होगा वर्चुअल उद्घाटन, तो वर्चुअल का समझा दिए। इस medicalcollege का लागत जो है करीब करीब जो है 400 करोड़ रुपये की है। कितनी की लागत है? तो 400 करोड़ रुपये की लागत बताई जा रही है। इसमें कुल जो है 600 बेड लगे हुए हैं। कितने बेड, कितने बेड है कॉलेज, इस medicalcollege में? तो 600 बेड की व्यवस्था की गई है। उसके बाद जो है यहाँ के जो है कुछ सांसद यानी पूर्णिया के सांसद संतोष कुशवाहा जी का कहना है कि इसमें केवल जो है सीमांचल के ही लोग नहीं बल्कि जो है आसपास के ज़िले राज्य के लोग भी इलाज के लिए आएंगे। जैसे बंगाल हो गया, नेपाल तक के लोग जो यहाँ इलाज के लिए आएंगे। और यहाँ पर एक कैंसर के मरीजों का जांच और उपचार की सुविधा भी यहाँ पे दी गई है। तो आज देखिए कुछ ही टाइम में जो है इसका वर्चुअल उद्घाटन होने जा रहा है। यह जो है पूर्णिया वासियों के लिए, पूरे सीमांचल वासियों के लिए बहुत ही जो गौरव की बात है, बहुत ही खुशी की बात है कि पूर्णिया में जो है गवर गवर्नमेंट medicalcollege बन के तैयार हो गया है। इस कॉलेज में एमबीबीएस की पढ़ाई भी होगी, ठीक है ना। मील का पत्थर साबित होगा medicalcollege, ऐसा कौन कहते हैं? तो ऐसा जो है यहाँ के सांसद जी कहते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए इसको इतना ही रखते हैं, मिलते हैं फिर नेक्स्ट news में, तब तक के लिए जय हिंद।